तो चलिए फिर आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। बीस क्वेश्चन तक हम करा दिए थे, ये वाला जो क्वेश्चन था, ठीक है, general lighting in open cast mining क्या है, वोल्टेज लिमिट कितने से अधिक नहीं होनी चाहिए, तो ये बता चुके थे, क्या होगा ऑप्शन नंबर डी 250 वोल्ट से अधिक नहीं होनी चाहिए opencast में। और अंडरग्राउंड mines में क्या बताए हुए थे, अंडरग्राउंड mines में जनरल लाइटिंग 125 वोल्ट से अधिक नहीं होनी चाहिए, यहाँ तक करा दिए हुए थे हम, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ये पहले नंबर का क्वेश्चन था, जैप क्या होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जीरो एक्सीडेंट पोटेंशियल, ठीक है, इसको रट लेना है एकदम। जैप का क्या मतलब होता है, zero accident potential. Question number 22 है, operator seat in the vehicle H E M M should be design to have adequate comfort will driving continuously. तो जो ऑपरेटर सीट होता है एच ई एम एम का, वो किस प्रकार से डिजाइन किया हुआ रहना चाहिए कि कंटिन्यूसली ड्राइविंग के दौरान ऑपरेटर को क्या कंफर्ट मिले, इर्गोनॉमिकली, साइंटिफिकली, टेक्निकली और बायोलॉजिकली। इसका आंसर सबको पता होगा, अभी तक जितना भी पेपर हुआ है सब में ये क्वेश्चन आया है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए, इर्गोनॉमिकली। क्या होता है ये, कंटिन्यूसली ड्राइविंग के दौरान ऑपरेटर को कंफर्ट प्रोवाइड करता है, एडजस्टेबल होता है, क्या होता है, एडजस्टेबल होता है, और इस प्रकार से इसका सस्पेंशन रहता है कि क्या करता है, वाइब्रेशन को रिड्यूस करता है, ठीक है, रिड्यूस वाइब्रेशन, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बाकी ये जितना डाटा है अभी ऑपरेटर सीट वगैरह का, ये कहाँ पे है आपका 2018 का जो गजट नोटिफिकेशन आया था बाई लॉ का, वही में आपको देखने को मिलेगा। आपको बताया था एक बार कि इसका हम पीडीएफ में पूरा कन्वर्ट कर दिए हैं, थोड़ा सा काम बचा हुआ है इसमें। देखो बुक अभी क्या है, पूरा एक तरफ से बुक टाइप पे ही बन जा रहा है, ठीक ना। तो आपको दिखाएँगे लास्ट में कितना काम बचा हुआ है और कब इसको हम आप लोग के बीच में देने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 है, failure to explode entire charge of a hole is. तो किसी होल के इंटायर चार्ज का एक्सप्लोड न होना, ठीक है, क्या कहते हैं उसको, burning shot, throw out shot, misfire shot और option number D none of the above. इसका आंसर भी सबको पता है, ऑप्शन नंबर सी है मिसफायर शॉट, ठीक है। क्या कहते हैं, मिसफायर कहते हैं। The term representative factor is related with, तो रिप्रेजेंटेटिव फैक्टर आर एफ किससे रिलेट करता है, माइन वेंटिलेशन, माइन प्लान और mine air sampling, mine drainage. Option number B हो जाएगा, माइन प्लान से क्या करता है, ये रिलेट करता है आर एफ, ठीक।
क्वेश्चन नंबर 25 है, who shall ensure preparation of emergency response plan specific to each mines for reasonably foreseeable industrial and natural disaster. तो foreseeable industrial and natural disaster के लिए प्रत्येक माइंस में इमरजेंसी रिस्पांस प्लान की तैयारी कौन सुनिश्चित करता है? ऑप्शन है ऑनर, एजेंट, मैनेजर और ऑनर एंड एजेंट। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऑनर। तो ऑनर का जो ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसमें आप लोग चेक करिए, वहाँ पे आप लोग को मिल जाएगा। प्रत्येक माइंस का जो इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान होता है, ठीक है, इंडस्ट्रियल हो सकता है आपका, पूर्वानुमानित कोई नेचुरल डिजास्टर हो सकता है, उसके लिए क्या होता है, हर माइंस का इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान बनाया जाता है, जिसको कौन सुनिश्चित करता है कि एकदम तैयार रहे, बना हुआ रहे, वो करता है ऑनर। ठीक। क्वेश्चन नंबर 26 है, the manager shall make arrangement for all overman and other official to meet him और an assistant manager for the purpose of conferring of that meeting. तो प्रत्येक जो माइंस का मैनेजर होगा वो क्या करेगा, अरेंजमेंट करेगा कि सभी ओवरमैन और जो ऑफिशियल हैं वो क्या करेंगे, शिफ्ट अपने ख़त्म होने के बाद या तो मैनेजर से या तो असिस्टेंट मैनेजर से क्या करेंगे, अपने कामकाज के बारे में विचार विमर्श करेंगे। तो कब करेंगे, once in every fortnight, once in every week, once in every working days, और ऑप्शन नंबर डी है वंस इन एवरी डे। देखो ये भी आपको मिल जाएगा मैनेजर का ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में, ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी। क्या है, वंस इन एवरी डे। तो प्रत्येक दिन जो, अ, सभी क्या है ओवरमैन और जो ऑफिशियल हैं अपने कामकाज का जो विचार विमर्श करेंगे किससे करेंगे, या तो मैनेजर से करेंगे या तो असिस्टेंट मैनेजर से करेंगे। और इस प्रकार का अरेंजमेंट कौन करेगा, मैनेजर करेगा। ठीक है, ये कहाँ मिल जाएगा आपको, मैनेजर के ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में। ठीक है, ये भी आप लोग चेक करिएगा। ठीक है, कुछ लोग इसमें क्या है कंफ्यूज हो रहे होंगे और कुछ लोग गलत भी इसका आंसर मारे होंगे। लिखा है once in every working day, यानी कि क्या, मान लो कोई दिन ऐसा रहा जो वर्किंग डे नहीं रहा है, ठीक है, वहाँ काम नहीं हुआ है, तो क्या मिलेंगे, कोई मैं, करना, जो ओवरमैन है, जो ऑफिशियल है, वो मैनेजर असिस्टेंट मैनेजर मिलने से क्या मतलब है, काम काज तो हुआ ही नहीं है। तो देखो जो बुक में लिखा हुआ है उसी को आंसर लेके चलना है आपको, वंस इन एवरी डे यही लिखा हुआ है बुक में। ठीक है, तो काफ़ी लोग इसको मारे होंगे ऑप्शन नंबर सी, ये क्या है, गलत है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 27 है, who duty is to investigate the accident occur in mines. तो किसका ड्यूटी है माइंस में हुए एक्सीडेंट को इन्वेस्टिगेट करना, ठीक है, किसका ड्यूटी है, ऑप्शन है assistant manager, ventilation officer, safety officer और ऑप्शन नंबर डी है मैनेजर। देखो ये भी आप लोग पढ़ना सेफ्टी ऑफिसर के ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। माइंस में किसी प्रकार का एक्सीडेंट हो, चाहे माइनर एक्सीडेंट हो चाहे कोई अलग एक्सीडेंट हो, ठीक है, वो कौन इन्वेस्टिगेट करेगा, कौन करता है, सेफ्टी ऑफिसर करता है। ये चीज़ भी आपको सेफ्टी ऑफिसर के ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the nominated owner of the mines of public limited company. तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी की माइंस का नॉमिनेटेड ऑनर कौन होता है? ऑप्शन है president of India, CMD of the company, director technical of the company और ऑप्शन नंबर जो डी है सेंट्रल गवर्नमेंट। इसका क्या राइट आंसर है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, director technical of the company. कौन होता है? किसी भी कंपनी का डायरेक्टर टेक्निकल वो होता है आपका नॉमिनेटेड ऑनर। ठीक है, जैसे एनसीएल का क्या है, एनसीएल के अभी कौन है? सुनील प्रसाद। सुनील प्रसाद ये क्या है आपके नॉमिनेटेड ऑनर हैं, ठीक है, उस कंपनी के। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, notice of accident shall be submitted to the concern authorities within of any such occurrence. तो एक्सीडेंट होने के कितने समय के अंदर जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं, यानी कि जो संबंधित अधिकारी हैं, उनको नोटिस भेजा जाता है। तीन दिन है, पंद्रह दिन, चौबीस घंटा और अड़तालीस घंटा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, चौबीस घंटे के अंदर, एक्सीडेंट होने के चौबीस घंटे के अंदर जो संबंधित अधिकारी हैं उनको क्या भेजा जाता है? नोटिस भेजा जाता है। कौन कौन से उसमें आते हैं आपके? District magistrate, chief inspector, regional inspector. और अगर किसी व्यक्ति का लॉस ऑफ लाइफ हुआ है या सीरियस बॉडली इंजरी हुआ है, ठीक है, तो उस केस में किसको भेजा जाता है? सी ए पी सी को भेजा जाता है, यानी कि competent authority for payment compensation, ठीक ना। तो पेमेंट कंपनसेशन के लिए सी ए पी सी को भेजा जाता है अगर किसी का लॉस ऑफ लाइफ हुआ है या सीरियस बॉडली इंजरी हुआ है। अगर नॉर्मल चोट लगा हुआ है, आपका रिपोर्टेबल इंजरी हुआ है या फिर माइनर इंजरी हुआ है, तो उस केस में district magistrate, chief inspector, regional inspector इनको भेजा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, minor injury involves enforced absence और injured person from work for a period of. तो माइनर इंजरी में इंजर्ड जो पर्सन है कितने समय के लिए वो माइंस में अब्सेंस रह सकता है, ठीक है। तो क्या है, बहत्तर घंटा, चौबीस घंटा, अड़तालीस और छियानवे घंटा। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी, ठीक है। चौबीस घंटे तक वो क्या, चौबीस घंटे या उससे अधिक के लिए क्या हो सकता है, वो अब्सेंस हो सकता है अगर किसी को क्या हुआ है, माइनर इंजरी हुआ है, ठीक। और एक होता है आपका रिपोर्टेबल इंजरी, जिसमें वो क्या होता है, बहत्तर घंटा या उससे अधिक के लिए, ठीक है, मजबूर है एब्सेंस होने के लिए। तो ये हो गया आपका रिपोर्टेबल इंजरी, रिपोर्टेबल इंजरी, ठीक है। और रिपोर्टेबल इंजरी का कौन से फॉर्म में देते हैं, तो ये होता है फॉर्म जे, रिपोर्ट भेजा जाता है। माइनर इंजरी का आपको भेजा जाता है फॉर्म के में, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is appointed as chairman of the committee as per mines act. तो mines एक्ट के अनुसार किसे कमेटी का चेयरमैन अपॉइंट किया जाता है? ऑप्शन है chief inspector of mines, secretary of coal, a person in the service of central government, a person in the service of state government. देखो इसका आंसर आप लोग को पता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वह पर्सन जो सेंट्रल गवर्नमेंट में क्या है, सर्विस कर रहा है, वो क्या हो सकता है, कमेटी का चेयरमैन अपॉइंट हो सकता है। ठीक, एक होता है आपका बोर्ड ऑफ माइनिंग एग्जामिनेशन। ठीक है, बोर्ड ऑफ माइनिंग एग्जामिनेशन का जो चेयरमैन होगा कौन होगा, वो चीफ इंस्पेक्टर ऑफ mines होगा। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। कमेटी का कौन होता है, वह पर्सन जो सेंट्रल गवर्नमेंट में सर्विस कर रहा है वो हो सकता है। और जो आपका होता है क्या, बोर्ड ऑफ माइनिंग एग्जामिनेशन, उसमें कौन होता है, चीफ इंस्पेक्टर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a person employed in an open cast mines is entitled for annual leave with wage at a rate of. तो जो व्यक्ति opencast mines में क्या है, एम्प्लॉयड है, उसको एनुअल लीव विथ वेज किस रेट पे मिलता है? तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, देखो opencast की बात कर रहा है, ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा। क्या मिलता है, एक दिन मिलता है 20 दिन वर्क करने के बाद। जो व्यक्ति पिछले कैलेंडर वर्ष में, कैलेंडर ईयर में अपना क्या है, सेवा पूर्ति किया हुआ है, तो अगले साल उसको क्या मिलता है, हर 20 दिन में, opencast के केस में, सरफेस के केस में हर 20 दिन में एक दिन क्या मिलता है उसको, एनुअल लीव मिलता है। जो साप्ताहिक रेस्ट मिलता है उससे अलग होता है ये, ठीक है, एनुअल लीव मिलता है विथ वेज। और अंडरग्राउंड के केस में 15 दिन में एक मिलता है, ठीक है ना। तो इतना ध्यान में रखना है। ये हो गया आपका अंडरग्राउंड के केस में, ये होता है आपका opencast के केस में। ठीक, क्वेश्चन नंबर 33 है, register of detail of person employed in a mine shall be maintain in. तो जो व्यक्ति क्या है, mines में एम्प्लॉयड है, उनका फुल डिटेल कौन से रजिस्टर में मेंटेन किया जाता है? ऑप्शन है फॉर्म बी, डी, ई और ए। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, फॉर्म किसमें, फॉर्म ए में मेंटेन किया जाता है। जो व्यक्ति mines में एम्प्लॉयड है उनका फुल डिटेल किसमें रहता है, फॉर्म ए में। उनका नाम लिखा होता है, उनके फादर का नाम लिखा होता है और उनका ब्लड ग्रुप लिखा होता है, किस शिफ्ट रिले में वो काम कर रहे हैं वो सब लिखा होता है। ठीक, तो ये चीज़ किसमें लिखा होता है, फॉर्म ए में लिखा होता है। फॉर्म बी क्या होता है, फॉर्म बी में होता है आपका वेज रजिस्टर, ठीक है, वेतन के बारे में लिखा होता है। और फॉर्म डी आपको पता ही है क्या होता है, ये अटेंडेंस इसमें लगता है, चाहे आपका अंडरग्राउंड हो, अंडरग्राउंड में व्यक्ति एम्प्लॉयड हो, सरफेस, opencast, सबका अटेंडेंस फॉर्म डी में ही लगता है। और फॉर्म ही हो गया आपका रेस्ट और लीव विथ वेज, ये सब किसमें मेंटेन किया जाता है? आपका फॉर्म ई में मेंटेन किया जाता है। तो इतना आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Register of daily attendance of person employed in open cast working shall be maintain in. तो opencast में जो व्यक्ति हैं उनका अटेंडेंस कौन से रजिस्टर में मेंटेन किया जाता है? अभी बताए थे, फॉर्म क्या है? डी। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी राइट आंसर। ठीक है, चाहे opencast में व्यक्ति काम कर रहा है, चाहे सरफेस पे काम कर रहा है, चाहे अंडरग्राउंड में काम कर रहा है, सबका अटेंडेंस लगेगा फॉर्म डी में। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। और फॉर्म सी तो है नहीं, फॉर्म ई बता चुके, ये भी नहीं है। ठीक है, workman inspector is designated by, तो वर्कमैन इंस्पेक्टर किसके द्वारा नामित किया जाता है? ऑप्शन है DGMS, मैनेजर, ऑनर और एजेंट। देखो इसका जो राइट आंसर जो लिखा हुआ है आपका माइंस रूल में, ऑनर, एजेंट या मैनेजर किसको नामित करता है? वर्कमैन इंस्पेक्टर को। लेकिन ये क्या किया है, अलग अलग दे दिया है, मैनेजर, ऑनर, एजेंट। ठीक है, तो इसका आंसर वो क्या कंसिडर करेगा? ऑप्शन नंबर बी ही करेगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर, मैनेजर। ठीक, करता मैनेजर ही है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, shall be present throughout whenever any work of cleaning of fall of ground is being carried out. तो जब भी ग्राउंड के गिरने को साफ करने का कोई भी कार्य चल रहा है तो पूरे समय कौन मौजूद रहेगा? ऑप्शन है ओवरमैन, असिस्टेंट मैनेजर, सरदार और सर्वेयर। देखो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आप लोग इसको पढ़िएगा, सरदार के ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में लिखा हुआ है। तो जब, जब भी क्या है रूफ एंड साइड अगर गिर जाता है तो उसको जब तक उसको हटाया जा रहा है पूरे समय क्या करेगा वो सरदार मौजूद रहेगा। ऑप्शन नंबर हो जाएगा C right answer. Next question है, who is the chairman of safety committee. तो सेफ्टी कमेटी का चेयरमैन कौन रहता है? सबको पता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मैनेजर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in opencast mine minimum standard of illumination in lux along belt conveyor shall not be less than. तो opencast mines में minimum standard of illumination belt conveyor के अलोंग कितने से कम नहीं होना चाहिए? इसका ऑप्शन है आप, अ, राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 20 हॉरिजॉन्टल। तो opencast mines में बेल्ट कन्वेयर के अलोंग 20 हॉरिजॉन्टल से कम नहीं होना चाहिए मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ इल्यूमिनेशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, airborne dust survey shall be done. तो एयरबोर्न डस्ट सर्वे कब करते हैं ये भी आपको पता होगा। ऑप्शन नंबर हो जाएगा क्या, at least in quarter, at least once in every month, at least once in every 6 month, what at least once in every year. क्या हो जाएगा? एवरी मंथ। ऑप्शन नंबर हो जाएगा B, at least once in every month. प्रत्येक महीने में क्या करते हैं? एयरबोर्न डस्ट सर्वे का, ठीक है, एयरबोर्न डस्ट सर्वे करते हैं।
The record of result of inspection made by workman inspector shall be maintain in form. तो वर्कमैन इंस्पेक्टर अपने, अ, काम का जो रिकॉर्ड किस फॉर्म में रखेगा, मेंटेन करेगा, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फॉर्म यू में। ठीक है, अपने काम का जो भी रिकॉर्ड रहेगा वो किसमें मेंटेन करेगा, तो फॉर्म यू में करेगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है which instrument is not use for monitoring slope movement in a dump slope. तो डंप स्लोप में स्लोप मूवमेंट को कौन सा इंस्ट्रूमेंट मॉनिटर नहीं करता है? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पीजोमीटर। ये क्या करता है, ये वाटर लेवल कुल मिला के मेजरमेंट के लिए इसका यूज़ करते हैं। ठीक है, पीजोमीटर का। बाकी थ्री डी स्कैनर हो गया, स्लोप मॉनिटरिंग रडार हो गया, टी एल एस हो गया, ये क्या करता है, स्लोप, अ, डंप स्लोप के स्लोप मूवमेंट को क्या करता है, ये मॉनिटर करता है। The sound level of A V A in dumper should be at least. तो डंपर में जो ए वी ए लगा होता है, ऑडियो विजुअल अलार्म, उसका साउंड लेवल कितने से कम नहीं होना चाहिए। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, फाइव टू ट्वेंटी परसेंट। जो अम्बिएंट नॉइस लेवल होता है, जितना मतलब जैसे इन्वायरमेंट में जो भी नॉइस लेवल है उससे कितना अधिक होता है, तो फाइव टू ट्वेंटी परसेंट होता है। ठीक है, जो साउंड लेवल होता है ए वी ए का, सिंपल समझो ए वी ए का ऑडियो विजुअल अलार्म का जो साउंड लेवल होता है फाइव टू ट्वेंटी परसेंट क्या है, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर इससे कम रहता है तो आदमी उसको सुन ही नहीं पाएगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, disease is cause by inhalation of dust over a period of long year. तो कौन सा डिजीज लंबे समय तक डस्ट में सांस लेने के कारण होता है? इसका आंसर आप लोग को पता है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, न्यूमोकोनियोसिस। तो लंबे समय तक डस्ट में सांस लेने से क्या होता है, न्यूमोकोनियोसिस होता है, और ये क्या होता है, लंग्स डिजीज होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो गया right answer. Question number forty four है, unit of blast induced vibration is. तो ब्लास्टिंग से जो इंड्यूस्ड हुआ है वाइब्रेशन, उसका यूनिट क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा M M per second. Option number A हो गया right answer. Question number forty five है, एज पर CMR 2017 danger zone in open cast mines is defined as the radial distance of from the place of firing. देखो ये क्वेश्चन 2021 से हम पेपर देख रहे हैं, सब पेपर में ये आपको देखने को मिला होगा। ठीक है ना, ये क्वेश्चन अगर नहीं आता है समझ लो पेपर अधूरा है। <laughs> 500 मीटर हो जाएगा opencast में डेंजर जोन। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्सेसिव बर्डन प्रोड्यूस। तो एक्सेसिव बर्डन क्या प्रोड्यूस करता है? बर्डन क्या होता है आपका? फ्री फेस से जो फर्स्ट होल होता है, फर्स्ट रो के जो होल का जो डिस्टेंस होता है वो क्या होता है आपका? बर्डन होता है। और स्पेसिंग क्या होता है? दो होल के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो होता है स्पेसिंग। तो अगर ज़्यादा हम लोग क्या करेंगे, बर्डन रखेंगे, तो उससे क्या होगा? ग्राउंड वाइब्रेशन होगा, बैक ब्रेक, सेटरिंग और ऑप्शन नंबर डी है ऑल ऑफ द एबव। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव। ठीक है, अगर आप लोग अच्छे से opencast mines पढ़े होंगे तो आपको पता होगा ये चीज़। ठीक है, अगर नहीं पढ़े होंगे तो आप लोग mining plus app को डाउनलोड करिए, वहाँ पे गौरव सर इसको अच्छे से एकदम डिटेल में पढ़ाए हुए हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर 47 है, operators of H E M M shall be provided with proper P P if noise level exceed. तो कितना से अधिक नॉइस लेवल हो जाएगा तो ऑपरेटर को, जो एच ई एम एम का ऑपरेटर है उसको पी पी ई प्रोवाइड कराया जाएगा। ऑप्शन है पचासी डेसिबल, नब्बे डेसिबल, सौ डेसिबल, एक सौ दस डेसिबल। देखो काफ़ी लोग इसमें क्या थे, कंफ्यूज थे, कोई लोग नब्बे डेसिबल मार के आए हैं, एक सौ दस डेसिबल मार के आए हैं, क्योंकि हम लोग जो नॉर्मल पढ़े हुए हैं एक सौ पंद्रह डेसिबल से क्या होता है, एक सौ पंद्रह डेसिबल से अगर अधिक नॉइस लेवल रहता है तो वहाँ पे पीपीई प्रोवाइड कराया जाता है, लेकिन ऑप्शन वो था नहीं, ठीक ना। तो काफ़ी लोग क्या किए हैं इसको नब्बे डेसिबल मार के आए हैं, एक सौ दस डेसिबल मार के आए हैं, लेकिन इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पचासी डेसिबल। और ये आपका कहाँ लिखा हुआ है, देखो दो हज़ार अठारह का जो गजट नोटिफिकेशन है यहाँ लिखा हुआ है। ठीक, अगर ऑपरेटर आठ घंटे लगातार पचासी डेसिबल को फेस कर रहा है उसको पीपीई प्रोवाइड कराया जाएगा। ठीक ना, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following safety device are not incorporated in dumpers. तो डंपर में निम्नलिखित में से कौन सा सेफ्टी डिवाइस शामिल नहीं है, आपको देखने को नहीं मिलेगा। ऑप्शन है mechanical device to protect operator in case of head to tail collision of dumper, ये रहता है, आपको पता ही होगा। ठीक है, हेड टू टेल कॉलिजन के लिए मैकेनिकल डिवाइस लगा होता है। ऑप्शन नंबर बी है प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस, ये लगा होता है। ठीक है, सर्विस ब्रेक रहता है, पार्किंग ब्रेक रहता है, डंप ब्रेक रहता है एंड रिटार्डर ब्रेक रहता है, ये भी आपको पता है। ऑप्शन नंबर जो डी है all function cut off switch, ये कहाँ रहता है आपको पता है, ये नहीं रहता है। ठीक है, ये डंपर में नहीं रहता, ये कहाँ रहता है, तो ये रहता है आपका एक्सकेवेटर मशीन में, जो हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर है ना, हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर में, हाइड्रोलिक एक्सकेवेटर में आपको देखने को मिलेगा ये all function cut off switch. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, at what interval the helmet shall be supplied by owner, agent और manager to the person employed in a mines. तो जो पर्सन एम्प्लॉयड है माइंस में उनको हेलमेट कितने इंटरवल पर ऑनर, एजेंट, मैनेजर प्रोवाइड कराएँगे। ऑप्शन है six month, twelve month, two year, three year. क्या है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर, थ्री ईयर। देखो CIRCULAR में एक लिखा हुआ था एक जगह कि जो opencast mines है वहाँ पे पाँच साल आपको पाँच साल में प्रोवाइड कराया जाएगा हेलमेट, ठीक है। अंडरग्राउंड में तीन साल में प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसको आपको एकदम भूल जाना है, जो रेगुलेशन में लिखा हुआ है उसी उसी चीज़ को लेकर चलना है। रेगुलेशन में क्या लिखा हुआ है, तीन साल में जो व्यक्ति mines में एम्प्लॉयड हैं उनको हेलमेट सप्लाई कराया जाएगा, ठीक है। तो रेगुलेशन को लेकर के चलो, और इसमें दिया भी नहीं है पाँच साल, तो सही आंसर है सभी लोग इसको मारे होंगे तीन साल, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोटिस अंडर सेक्शन 22 of mines act shall be issued only by. तो mines एक्ट की सेक्शन 22 ओनली किसके द्वारा जारी की जाती है? देखो, inspector of mines, chief inspector of mines, district magistrate, chief inspector और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। क्या था ऑप्शन नंबर इसका? चीफ इंस्पेक्टर ऑफ mines और चीफ इंस्पेक्टर ऑफ mines दोनों होना चाहिए था, लेकिन ऑप्शन अलग-अलग दे दिया है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो देख ही रहे होंगे किस प्रकार से आपको NTPC का जो NML का पेपर है कहाँ कहाँ से क्वेश्चन उठाया है। तो इसी प्रकार का आपको हम अपने यूट्यूब चैनल से आपको रिवीजन क्लास करवाएंगे। और बाकी जो हम 2018 का जो एमसीक्यू में कन्वर्ट किए हैं बुक को, उसको आपको दिखा देते हैं एक बार कितना काम हुआ है उसमें। देखो ये बुक का फ्रंट पेज है और इस प्रकार से हम बनाए हुए हैं यहाँ पे कंटेंट, जैसे बुक रहता है टोटली ऐसे ही है, ठीक है। और ये हमारा है क्वेश्चन रेगुलेशन नंबर 47 का 7 जो है, daily report of inspection by overman in charge opencast working in mine under regulation जो दिया हुआ है, उसका हम बनाए हुए हैं आपका एमसीक्यू जो daily report of inspection overman का, तो उससे हम एमसीक्यू क्वेश्चन बनाए हुए हैं। और उसका जो आंसर है, इसका मान लो आंसर हम नेक्स्ट पेज पे इस प्रकार से डाल दिए हुए हैं। देखो जो एक का ए है, दूसरे का सी, तीसरे का बी और चौथे का सी, इस प्रकार से पूरा हम बुक बना दिए हैं, ठीक है। तो ये आपको पूरा एकदम कंप्लीट करने के बाद आपको इसमें हम आपको इसको देंगे। रेट भी बहुत कम रखेंगे ताकि आप लोग को लेने में कोई दिक्कत ना हो, ऐसा रखेंगे कि सोचना ना पड़े एकदम, ठीक है। बहुत इसमें अभी डेकोरेशन बचा हुआ है, तो कोशिश करेंगे इसी महीने के लास्ट तक में मैं आपको दे दूं, ठीक। बाकी जो लोग अभी तक mining plus को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। mining plus app को डाउनलोड नहीं किए हैं, डाउनलोड कर लीजिए, ठीक, ताकि इसी तरह की आपको वीडियो मिलती रहे। तो चलिए फिर क्लास को समाप्त करते हैं और नेक्स्ट क्लास में इसी तरह का आपको एमसीक्यू क्वेश्चन सेट करके देंगे, जिस प्रकार से आपको NTPC NML का क्वेश्चन आया था, कहाँ कहाँ से आया था आपका, एक तो आया था रूल रेगुलेशन एक्ट और पंप से भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो को-, कोशिश करेंगे कि, अ, 20 क्वेश्चन का डेली का रखेंगे और हर एक टॉपिक से आपको एक क्वेश्चन उसमें डाल देंगे, ठीक ना। तो चलिए फिर क्लास को समाप्त करते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।